Good morning students, welcome you to all. और आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर पर्यावरण अध्ययन का एक थ्योरी सेशन कंप्लीट करने जा रहे हैं, जो कि आपका आधारित होगा भारत की सांस्कृतिक धरोहर और विश्व की जो धरोहर है उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। और जैसा कि आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यदि आप पर्यावरण अध्ययन के नोट्स को खरीदना चाहते हैं, जो भी कंटेंट आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, जो भी हम लोग डेली मॉर्निंग में क्लासेस अटेंड कर रहे हैं, यदि आप इनका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो ये पीडीएफ अवेलेबल है। व्हाट्सएप पर आप कॉन्टैक्ट करके, व्हाट्सएप नंबर आपके सामने है 8770803840 पर जाकर आप व्हाट्सएप के माध्यम से कांटेक्ट करके इस सीरीज़ को प्राप्त कर सकते हैं। evs की कंप्लीट सीरीज़ अवेलेबल है, जिसमें आपका पैडागोजी भी रहेगा। और यदि आप bal vikas और शिक्षा शास्त्र के नोट्स भी खरीदना चाहते हैं विद क्वेश्चन सीरीज़, तो वो सीरीज़ भी अवेलेबल है। उसके लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करेंगे, आपको सारी डिटेल प्राप्त हो जाएगी। चलिए, तो आज का आपका चैप्टर है सांस्कृतिक धरोहर, सार्वजनिक संपत्ति और उसकी देखभाल के बारे में। इसी के बारे में आज के सेशन में हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले बात वहीं से करते हैं जहां से आपके क्वेश्चन बनते हैं। देखो, ये वाला टॉपिक है तो यहाँ से आपके किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, सबसे पहले दिमाग में वही चीज़ आ रही होगी। तो सबसे पहले क्वेश्चन आपके सांस्कृतिक धरोहर से बनेंगे कि कौन-कौन सी यूनेस्को के द्वारा विश्व धरोहर घोषित की गई है, विश्व धरोहर दिवस कब मनाया जाता है, अगर 2020 में मनाया गया था तो उसकी थीम बता दीजिए। इस तरीके से कुछ क्वेश्चन आपके बनेंगे। और यहाँ पर जो धरोहर है, जैसे कि कोई भी नेशनल पार्क हो गया, राष्ट्रीय उद्यान वगैरह हो गए, और जितने भी वन क्षेत्र हो गए, उनको यदि रिसेंट हाल फिलहाल में ही, जैसे कि ओरछा है, उसको धरोहर घोषित किया गया, तो उसके बारे में कोई क्वेश्चन आपसे यहाँ पर बन सकता है। तो ये पूरा पर्टिकुलर चैप्टर आपका थोड़ा करंट अफेयर्स, थोड़ा स्टैटिक जीके, इस तरीके के क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। और कुछ बेसिक बनेगा पेडागोजी से रिलेटेड, तो यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि आप उनकी देखभाल कैसे कर सकते हो, या फिर आप बच्चों के अंदर जागरूकता इन चीज़ों को लेकर कैसे ला सकते हो। ठीक है, तो इस तरीके के पॉइंट कुछ बनेंगे, वो सारे ही पॉइंट हम लोग अभी डिस्कस कर लेंगे। तो सबसे पहले बात आती है विश्व धरोहर दिवस की। तो सबसे पहले 18 अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी को दुनिया भर में एक साथ विश्व धरोहर दिवस मनाया गया था। यूनेस्को द्वारा इस सूची में शामिल किए जाने वाले स्थलों का चुनाव विश्व विरासत स्थल समिति द्वारा किया जाता है। कुछ के लिए तो ये संस्था आर्थिक सहायता भी देती है, मतलब कि वो अच्छे से उसका निर्माण कर पाए, तो ये फंडिंग भी करती है। अब पूरी दुनिया में नौ सौ बासठ स्थलों की विश्व धरोहर स्थल घोषित किया जा चुका है, जिसमें से 745 सांस्कृतिक, एक सौ अट्ठासी प्राकृतिक और 29 अन्य प्रकार के। इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन पॉइंट आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि 18 अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी को पहली बार मनाया गया था। ठीक है, उन्नीस सौ बयासी में घोषणा हुई थी, उन्नीस सौ तिरासी में पहली बार मनाया गया था और उसके बाद से हर साल जो है 18 अप्रैल को विश्व धरोहर दिवस मनाया जाता है। तो 2020 में भी डेफिनेटली आपका विश्व धरोहर दिवस मनाया गया था। तो अब आपका क्वेश्चन ये बनेगा कि अच्छा, तो बताइए इसकी थीम क्या थी, तो हमें इसकी थीम बतानी होगी। तो थीम हम लोग सबसे पहले हिंदी में देख लेते हैं। इस बार का जो 18 अप्रैल हमारा निकला है उसकी थीम थी साझा संस्कृति, आ, उसकी थीम क्या थी? साझा संस्कृति। पहले मैं हिंदी में लिख रही हूँ। साझा संस्कृति मतलब साझा करें किसका? संस्कृति का। साझा करें किसका? विरासत का, ठीक है। और साझा करें किसका? जिम्मेदारी का। ये तीन नाम है, ओरली मैं आपको बोल देती हूँ। इसका इस बार का जो थीम था, साझा संस्कृति, साझा विरासत और साझा जिम्मेदारी। इंग्लिश में बोले तो शेयर्ड कल्चर, शेयर्ड हेरिटेज और शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये इस बार का थीम था। ये आप ध्यान रखेंगे। उन्नीस सौ बयासी में अनाउंस हुआ था, उन्नीस सौ बयासी में जो है अनाउंस हुआ था और उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को द्वारा हर सभी को घोषित करने को या सभी को मनाने को बोल दिया गया था। अब थोड़ा सा यूनेस्को की बात कर लेते हैं। हम लोग बोल रहे हैं कि यूनेस्को ने बोला है, तो इस यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी? तो यूनेस्को की स्थापना हुई थी हमारी 4 नवंबर 1946 को। और इसका हेड क्वार्टर कहाँ पर है, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय है पेरिस, फ्रांस में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? पेरिस, फ्रांस में, ठीक है। और इसके अगर आपसे पूछ लिया जाए महानिर्देशक कौन है, तो ऑड्रे ऑजेले जो है इसके महानिर्देशक हैं, ठीक है। इतना सफिशिएंट है यूनेस्को के बारे में। चलिए अब थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ेंगे। कुछ प्रमुख स्थलों के बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो दिल्ली का गौरवशाली इतिहास रहा है। सबसे पहले इसका उल्लेख महाभारत में मिलता है, जहां इसे इंद्रप्रस्थ कहा गया था। पांडवों की राजधानी भी था, फिर मुगल ने अपनी इसे राजधानी बनाया और कोने कोने में यहाँ पर आप देखें तो कला और संस्कृति की छाप आपको देखने को मिलेगी। दूसरी यदि हम लोग बात करें, दूसरा है हमारा लाल किला। यूनेस्को द्वारा 2007 में विश्व धरोहर में इसको शामिल कर लिया गया था, ठीक है। और किसने बनवाया? मुगल बादशाह शाहजहां के द्वारा इसको बनवाया गया था। बनवाने में कितना समय लगा? 9 साल का समय लगा है। और इसे लाहौरी गेट के अलावा एक और दिल्ली का दरवाज़ा भी है। मेन हम लोग ये चीज़ें क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि आपकी जो एमपी बोर्ड की सोशल साइंस की बुक है उसके अंदर ये सारे पॉइंट दिए हुए हैं, इसलिए हम लोग सारे स्थल के बारे में पढ़ रहे हैं। इतना ज़्यादा डिटेल में हम लोग अभी नहीं पढ़ेंगे। कुतुब मीनार की बात करें तो कुतुब मीनार दिल्ली के महरौली इलाके में स्थित ईंट से बनी विश्व की सबसे ऊंची मीनार है, जिसकी ऊंचाई 72.5 मीटर, व्यास इसका 14.3 मीटर है और शिखर पर 2.75 मीटर हो जाता है और इसमें 379 सीढ़ियां हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए इसका निर्माण किसने करवाया था, तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने ग्यारह सौ निन्यानवे में इसको शुरू करवाया था और इल्तुतमिश ने इसको पूरा करवाया था। ठीक है, आगे बढ़ते हुमायूं के मकबरे की बात करते हैं। हुमायूं की जो विधवा बेगम थी हमीदा बानो, उनके द्वारा इसका निर्माण किया गया था। पंद्रह सौ बासठ में ये बनवाया गया था। तो ये बात हो गई हमारे हुमायूं के मकबरे की। अगर हमसे पूछा जाए कि हम लोग इनकी रक्षा कैसे कर सकते हैं, तो ऐतिहासिक स्थलों को सुरक्षित रखने की जिम्मेदारी किसी भी व्यक्ति, संस्था या सरकार की नहीं होती है। यहाँ पर हम लोग अकेले व्यक्ति, संस्था या सरकार नहीं संभाल सकता है, सभी लोगों को अपनी भूमिका यहाँ पर निभानी होगी। हम लोग इसके रक्षक कैसे बन सकते हैं? खाने पीने का सामान इधर उधर ना फेंक कर डस्टबिन में ही डालें। दीवारों पर कुछ भी लिखना अलाउ नहीं होता है। लावारिस वस्तुओं के मिलने पर प्रशासन या विभाग को सूचित करें। पार्किंग स्थल में ही वाहनों को खड़ा करें। गर्मी के दिनों में आप अपने जो ज़रूरत के सामान है वो सारे अपने साथ लेकर जा सकते हैं। इस तरीके से हम लोग इनकी जो है धरोहर है, हमारी जो विश्व धरोहर है, इनकी रक्षा कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल बेसिक से पॉइंट हो गए, हो सकता है ऑप्शन बनाकर आपसे पूछ लिए जाए तो आप इनको ध्यान रख सकते हो। चलिए अब हम लोग मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश में प्रमुख स्थल कौन-कौन से हैं जिसे विश्व धरोहर में शामिल किया गया है यूनेस्को के द्वारा। हाल फिलहाल की हम लोग बात करें तो ओरछा नाम सबसे पहले आएगा। बुंदेला राजवंश वास्तुशिल्प की मिसाल है ओरछा के मंदिर। तो देखो इसे वर्ल्ड हेरिटेज पैलेस में घोषित किया गया है। यह धरोहर बुंदेल राजवंश के अद्भुत वास्तुशिल्प को प्रदर्शित करती है। बेतवा नदी के किनारे बसा हुआ है ओरछा मंदिर। ठीक है, भगवान राम का मंदिर है, भगवान राम को राजा की तरह वहाँ पर पूजा जाता है। तो ये ओरछा के बारे में जानकारी होगी, बुंदेल राजवंशों के द्वारा इसका निर्माण किया गया था। दूसरा है खजुराहो के मंदिर जो कि छतरपुर में है। यहाँ पर आपको डिटेल दी हुई है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से 376 किलोमीटर दूर छतरपुर जिले में खजुराहो में स्थित चंदेल राजाओं के द्वारा बहुत अलग तरीके से खजुराहो के मंदिर का निर्माण किया गया। अलग-अलग धर्म के मंदिर आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अगली बात हम लोग यहाँ पर करेंगे, सांची के बौद्ध स्तूप हैं विश्व धरोहर। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से लगभग बावन किलोमीटर दूर रायसेन जिले में सांची के स्तूप, सांची में स्थित जो बौद्ध के स्तूप है, भारत ही नहीं विश्व भर के पर्यटकों के लिए काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय है। ठीक है, और ये स्तूप बहुत ही ज़्यादा बौद्ध के जो तीर्थ स्थल के रूप में पहचाने जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है और पुराने पत्थरों से बने हुए हैं। तो ये इनकी बहुत ही ज़्यादा खास बात आप यहाँ पर बोल सकते हो। सम्राट अशोक के द्वारा इसका निर्माण किया गया था। भीमबेटका का पाषाण आश्रय है विश्व धरोहर। भीमबेटका का आपने नाम सुना होगा, मध्य प्रदेश में ही स्थित है। भोपाल से 45 किलोमीटर दूर भीमबेटका में स्थित इन पांच पाषाण आश्रयों में समूह को साल 2003 में विश्व धरोहर में घोषित किया गया था। ठीक है, और इसके बारे में आप थोड़ी डिटेल और देखना चाहें तो भीमबेटका का पाषाण आश्रय विश्व विंध्य पर्वतमाला की तलहटी में मध्य भारत की पठार के दक्षिणी छोर पर बनी गुफाओं का एक समूह है। और आगे हम लोग बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की। चलो अब हम बात करेंगे यहाँ पर काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो कि असम में स्थित है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम के गोलाघाट और नागांव जिलों में स्थित है। राष्ट्रीय उद्यान राइनो आबादी के लिए प्रसिद्ध है और असम के वन विभाग द्वारा की गई नवीनतम जनगणना के अनुसार इस वन क्षेत्र में 2401 से अधिक गेंडे जो हैं रहते हैं। दूसरे की यदि हम लोग बात करें मानस वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि असम में स्थित है। देखो यहाँ पर 1985 में इसे यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर के रूप में एक वर्ल्ड हेरिटेज सिटी के रूप में घोषित किया गया था। हिमालय की तलहटी में है। असम में सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य, हाथी आरक्षित और जीवमंडल आरक्षण परियोजनाएं आप यहाँ पर देख सकते हो। ये इसके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट ये है कि इसका एक राष्ट्रीय उद्यान जो है भूटान की ओर जाता है, मतलब भूटान की सीमा को लगता है और भूटान के हिस्से को रॉयल मानस नेशनल पार्क के रूप में जाना जाता है। आप यहाँ पर किन किन को देख सकते हो? आप इस पार्क में असम की छत वाले कछुए, सुनहरे लंगूर और पेगी हॉग स्थित कुछ लुप्तप्राय जानवरों को आप यहाँ पर देख सकते हो जो कि आपको कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेंगे।
अगला पॉइंट हमारा आ जाता है बिहार में महाबोधि मंदिर परिसर जो कि बोधगया में स्थित है। आपको ध्यान होगा तो भगवान बुद्ध को यहीं पर जो है अपने ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, तो ये बहुत प्रसिद्ध है और बोधि का वृक्ष भी बहुत प्रसिद्ध है। तो बिहार के बोधगया में महाबोधि विहार साहित्यिक महान जागृति मंदिर के रूप में जाना जाता है, जहाँ पर बुद्ध को अपने ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। बुद्ध का नाम क्या है? सिद्धार्थ गौतम है कि ये आप ध्यान रख सकते हो। एक धार्मिक स्थल भी है। हुमायूं के मकबरे की यदि बात करें तो हुमायूं की पहली पत्नी और मुख्य बेगम उनके नाम को ये समर्पित किया गया। पंद्रह सौ उनसत्तर से पंद्रह सौ सत्तर के दौरान फारसी वास्तुकार मिराक मिर्ज़ा गियास ने इस मकबरे की संरचना करी थी और इसको यूनेस्को में 1993 यानी कि उन्नीस सौ तिरानवे में घोषित कर दिया गया था विश्व धरोहर के रूप में। आगे हम लोग यदि बात करें कुतुब मीनार दिल्ली की, तो कुतुब मीनार परिसर का निर्माण सूफी संत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के सम्मान में किया गया था और मीनार की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने मामलुक वंश के दौरान की थी। फिर इसे इल्तुतमिश और फिरोज शाह तुगलक सहित बहुत सारे जो राजा हुए उनके द्वारा कंप्लीट करवाया गया था। लाल किला परिसर की यदि हम लोग बात करें जो कि दिल्ली का ऐतिहासिक किला है जिसके बारे में अभी हमने डिस्कस भी किया था, मुगल सम्राटों का निवास था, दिल्ली में स्थित है और सोलह सौ उनचालीस में शाहजहां के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया है। फिर यदि बात की जाए गोवा के चर्च और काफिले की, ओल्ड गोवा या वेल्हा गोवा जिसे स्थानीय रूप से कोंकणी के रूप में जाना जाता है, भारत में एक ऐतिहासिक स्थान है। इसके चर्च बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है और उन्नीस सौ छियासी में इसे यूनेस्को के द्वारा विश्व धरोहर में शामिल किया गया था। आगे बात करें चंपानेर पावागढ़ पुरातत्व पार्क जो कि गुजरात में स्थित है, इसे 2004 में विश्व धरोहर के रूप में शामिल किया गया था। यह चंपानेर में स्थित है और पहाड़ियों पर स्थित कई किले आप यहाँ पर देख सकते हो। आगे हम लोग बात करें हम्पी की स्मारकों की, तो सम्राट अशोक के रॉक एडिक्ट्स के अनुसार हम्पी जिला मौर्य साम्राज्य का एक हिस्सा था और कुछ ताम्रपत्रों के साथ बड़ी संख्या में ब्राह्मी शिलालेखों की स्थापना इस पर दोवीं जो दूसरी शताब्दी में खुदाई के दौरान की गई थी। 1986 में इसे विश्व धरोहर में शामिल किया गया था और अभी ये कहाँ पर है आप इसे कर्नाटक में देख सकते हैं। आगे हम लोग बात करें पट्टडकल में स्मारकों का एक समूह जो एक ऐतिहासिक प्रसिद्ध स्थान है जहाँ पर जैनियों के आपको बहुत सारे मंदिर मिलेंगे। राष्ट्रकूट समुदाय के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। हिंदू और जैन के मंदिर के बारे में आपको यहाँ पर बहुत सारी जानकारी मिल सकती है। और ये कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक का जो एक, कर्नाटक में स्थित है, कर्नाटक का एक गांव है, ठीक है, मलप्रभा नदी के किनारे ये स्थित है और 1987 में इसे विश्व धरोहर में शामिल किया गया था। सांची में बौद्ध स्मारक की बात करेंगे तो महान स्तूप के लिए बहुत लोकप्रिय है, ठीक है। 1989 में इसे विश्व विराहत विरासत जो है इसके अंदर शामिल किया गया था। कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है, रायसेन जिले में सांची की पहाड़ियों पर ये स्थित है। आगे हम लोग बात करें भीमबेटका के रॉक शेल्टर की, तो मध्य प्रदेश में भीमबेटका के रॉक शेल्टर्स को 2003 में यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया था, इसमें सूचीबद्ध किया गया था।
ठीक है, और मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में ये स्थित है। खजुराहो की बात करें तो ये खजुराहो जो है झांसी से 175 किलोमीटर दूर है, मध्य प्रदेश का एक हिस्सा है, हमारे लिए एक गर्व वाली बात है। और चंदेल शासकों के द्वारा इसका निर्माण किया गया था। 1986 में इसको विश्व धरोहर में शामिल किया गया था। अजंता की गुफाओं की आप योग बात करेंगे तो औरंगाबाद महाराष्ट्र में अजंता की गुफाएँ उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को में डाली गई थी। ठीक है, प्राचीन चित्र और मूर्तियाँ, भारतीय कला और संस्कृति जो है आप उसको इन अजंता की जो गुफाएँ हैं इनके माध्यम से देख सकते हैं। फिर यदि हम लोग बात करें एलोरा की गुफाएँ औरंगाबाद के पास है, दुनिया की सबसे बड़ी प्राचीन रॉक की मठ आप इन्हें बोल सकते हैं। 1983 में भी इसे यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर में शामिल किया गया था। बहुत सारे बौद्ध और जैन धर्म की जानकारी आपको एलोरा की गुफाओं से प्राप्त होगी। अब बात करते हैं एलिफेंटा की गुफाएँ की, तो एलिफेंटा की गुफाएँ महाराष्ट्र के एलिफेंटा द्वीप में स्थित मूर्तिकला गुफाओं की एक श्रृंखला है। यह स्थल अरब सागर की बहाई पर स्थित है और इन गुफाओं को भी दो भागों में विभाजित किया गया है और इसे 1987 में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर में शामिल किया गया था। केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, इसे भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य भी कहा जाता है, जो कि राजस्थान में स्थित है। बहुत सारी बार हमारे एग्जाम में भी पूछा हुआ है। ठीक है, 1971 में अभ्यारण्य को एक संरक्षित अभ्यारण्य घोषित किया गया था। यहाँ पर आप पक्षियों की 230 से भी अधिक प्रजातियाँ देख सकते हो। ठीक है, ये राष्ट्रीय उद्यान है। जंतर मंतर जयपुर की बात करें तो जंतर मंतर एक स्मारक है जो जयपुर राजस्थान में स्थित है। यहाँ पर वास्तुशिल्प, खगोलीय उपकरण जो कि बहुत सारे बहुत साल पुराने हैं, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। 2010 में इसे विश्व विरासत में घोषित किया गया था। ग्रेट लिविंग चोल मंदिर जो कि तंजावुर में स्थित है, इसे भी दक्षिण भारत का ये हिस्सा है। ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी के चोल वंश के द्वारा इसका निर्माण किया गया था, इन मंदिरों का निर्माण किया गया था। ठीक है, और 1987 में बृहदेश्वर मंदिर को विश्व धरोहर के रूप में जोड़ा गया और 2004 में जो द गंगाई कोंडा चोलपुर और एतावरा मंदिर जो है इसे विश्व विरासत के रूप में शामिल किया गया था। महाबलीपुरम के स्मारकों की बात करें तो ये कांचीपुरम तमिलनाडु में स्थित है, चेन्नई के पास स्थित है और इसे भी उन्नीस सौ चौरासी में शामिल किया गया था। पल्लव राजवंश के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। देखो किसी भी पॉइंट से हमें क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है। एक तो कहाँ पर स्थित है, अगर पूछा जाए कि किसके द्वारा बनाया गया है, किस राजवंश के द्वारा, चंदेल हो गए, पल्लव हो गए, किस राजवंश के द्वारा बनाया गया, तो ये चीज़ें आपसे पूछी जा सकती है। और कब शामिल किया गया, पॉसिबिलिटी है, बस आप एक बार ध्यान रख सकते हो। आगे बात करते हैं अगला आगरा के किले की। यदि हम लोग बात करें तो ये आगरा शहर में स्थित है। मुगल राजवंश का निवास था। 1638 के दौरान मुगल राजवंश ने अपनी राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित कर दिया था। ये एक ऐतिहासिक किला है। 1530 में सम्राट हुमायूं की ताजपोशी हुई थी और 1526 में फेमस पानीपत की लड़ाई के बाद इसमें बाबर का स्थान रह गया था। ठीक है, चलिए अगले बात करते हैं 1982 में जो है इसे विश्व विरासत के रूप में शामिल किया गया था। अगला पॉइंट है हमारा फतेहपुर सिकरी। पंद्रह में मुगल सम्राट अकबर ने उत्तर प्रदेश के आगरा के पास जो फतेहपुर सिकरी है यहाँ अपनी राजधानी बनाई और इकहत्तर से लेकर उन्नीस सौ पचासी तक मुगल सम्राट की राजधानी के रूप में इसे जाना जाता है। चित्तौड़गढ़ और रणथंभौर में अपनी सैन्य जीत के बाद अकबर ने इस राजधानी को आगरा से नए स्थान पर स्थानांतरित करने का फैसला कर लिया था, जो कि 23 किलोमीटर दूर था और इसे भी 1986 में हेरिटेज सिटी के रूप में ऐड किया गया। ताजमहल के बारे में आप सभी जानते हैं, यमुना नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, और भारत के सात अजूबों में से एक भी है। और सोलह में इसका निर्माण पूरा हुआ, ये आप देख सकते हैं। उन्नीस सौ तिरासी में इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में घोषित कर दिया गया। ओके, भारत में मुस्लिम कला का आभूषण और विश्व की विरासत की सार्वभौमिक रूप से प्रशंसित कृतियों में से एक है हमारा ताजमहल, जो कि है आगरा का। आगे बढ़ते भारत में पर्वतीय रेलवे। भारत में पर्वतीय रेलवे उन्नीस सौ निन्यानवे में यूनेस्को में भारत की तीन प्रमुख पर्वतीय रेलवे को शामिल किया गया था। तीन प्रमुख में से तीनों हम लोग पढ़ेंगे। तीन प्रमुख, एक में दार्जिलिंग हिमालय रेलवे आती है, दूसरे में कालका शिमला रेलवे और तीसरी आती है नीलगिरी पर्वतीय रेलवे। तो दार्जिलिंग वाली जो है टॉय ट्रेन के रूप में उसे जाना जाता है। अठारह सौ इक्यासी में इसे संरक्षित किया गया था। दार्जिलिंग भारत के बंगाल राज्य में स्थित है और रेलवे लाइन जो है सिलीगुड़ी और दार्जिलिंग के बीच से ये जुड़ा हुआ है। ठीक है, ब्रिटिश सरकार की ग्रीष्मकालीन राजधानी से माना जाता था। कि यदि हम लोग बात करें तो ये एक सिंगल रेलवे ट्रैक है जो कि पहाड़ियों की चोटी पर स्थित है और छियालीस किलोमीटर में फैला हुआ है। 1908 में मतलब एक सिंपल रेलवे ट्रैक आप इसे ध्यान रख सकते हैं, एकल रेलवे लाइन इसको आगे तक बढ़ाया गया था जो कि नीलगिरी की पहाड़ियों पर स्थित है। कालका शिमला रेलवे की यदि हम लोग बात करें तो 1903 में से शुरू किया गया था, जो कालका से शिमला को जोड़ता है। इसमें बहुत सारी सुरंग वगैरह भी है, ठीक है, कुछ हंड्रेड प्लस सुरंग भी उसके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध भी है। नंदा देवी और फूलों के घाटी राष्ट्रीय उद्यान की आप बात करेंगे जो कि उत्तराखंड में स्थित है। उन्नीस सौ अट्ठासी के वर्ष में डिज़ाइन किया गया था और इसे 2005 में और विस्तारित कर दिया गया और उन्नीस सौ अट्ठासी में इसे यूनेस्को के विश्व धरोहर के रूप में इसे शामिल किया गया। सुंदरबन नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? पश्चिम बंगाल में स्थित है और अपने जैव आरक्षण क्षेत्र के लिए भी इसे बहुत ज़्यादा जाना जाता है। दुर्लभ प्रजातियाँ जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। फिर यदि हम लोग बात करें पश्चिमी घाट की, तो पश्चिमी घाट को सह्याद्री के रूप में भी जाना जाता है। एक प्रकार की पर्वत श्रृंखला है जो भारत के पश्चिमी भाग में स्थित है। इसे भी 2012 में विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया था। राजस्थान के पहाड़ी इलाके काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है, जिसमें चित्तौड़गढ़ का देख सकते हो आप, कुंभलगढ़ का किला देख सकते हो, रणथंभौर का किला, गागरोन और आमोर, आमेर और जैसलमेर के किले काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। ठीक है, किलों के बारे में अभी डिटेल में डिस्कस नहीं करते हैं। फिर रानी की वाव, आपको पता भी है नोट पर रानी की वाव का डिज़ाइन भी आता है। तो रानी की वाव कहाँ पर स्थित है? गुजरात में स्थित है, अपनी स्वच्छता के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है।
फिर हम लोग बात करेंगे अहमदाबाद शहर की। एक ऐसा पहला शहर है जिसे यूनेस्को द्वारा शामिल किया गया। कब किया गया था? तो 2017 में इसे शामिल किया गया था। हेरिटेज सिटी में शामिल होने वाला पहला ऐसा भारत का शहर आप इसे बोल सकते हैं। देखो यहाँ पर शॉर्ट में वन लाइन में हम लोग इनको डिस्कस कर लेते हैं। आगरा का किला उत्तर प्रदेश में स्थित है, जयपुर सिटी राजस्थान की, ठीक है, अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में, सांची के बौद्ध स्तूप मध्य प्रदेश में, चंपानेर पावागढ़ पुरातत्व उद्यान गुजरात में, छत्रपति शिवाजी टर्मिनस मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है, इन्हें भी हेरिटेज में डाला गया है। पुराने गोवा के चर्च ये भी हेरिटेज प्लेस में आते हैं। एलिफेंटा एलोरा की गुफाएं जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। अगला है फतेहपुर सिकरी जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। चोल मंदिर तमिलनाडु में स्थित है। हम्पी के स्मारक कर्नाटक में स्थित है, कर्नाटक तमिलनाडु में, ठीक है। आई थिंक यहाँ पर कुछ मिस हो गया है, इसे हटा देते हैं। अगला है पद्दकल के स्मारक जो कि कर्नाटक में स्थित है। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में स्थित है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान हमारा असम में स्थित है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर राजस्थान में स्थित है। खजुराहो के स्मारक और मंदिर मध्य प्रदेश में। महाबोधि मंदिर बोधगया बिहार में स्थित है। मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? असम में। और भारतीय पर्वतीय रेलवे जो हमने तीन तरीके के देखे थे, ठीक है, वो तीनों यहाँ पर। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में स्थित है। कुतुब मीनार दिल्ली के अंदर स्थित है और भीमबेटका मध्य प्रदेश में। कोणार्क के सूर्य मंदिर ओडिशा में। सुंदरवन पश्चिम बंगाल में। ताजमहल आगरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। ठीक है, तो ये ऑलमोस्ट जो फेमस हेरिटेज सिटीज़ है उनके बारे में हमने देख लिया है और जिनको डिटेल में डिस्कस करना था शॉर्ट में वो हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। तो आज के सेशन को हम लोग यहीं ओवर करेंगे, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट सेशन में। Thank you for watching.